तो अगर आप सभी का एक और नए वीडियो में और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ abstract photography के बारे में कि abstract photography क्या है और हाँ आपने इसके बारे में तो सुना ही होगा रगर ने सुना तो मैं क्यों बैठा हूँ मैं तो बता दूँगा तो बेसिकली पहले इंट्रो देख लें उसके बाद मिलते हैं तो abstract photography और उसके बारे में जानने से पहले आप कुछ images देख लिए देख लिजिए कि abstract photography क्या होती है यहां फिरो कैसी दिखती है तो यहां पर कुछ images में show करूँगा जैसे कि आप देखी रहे होंगे कि इस टाइप की जो photograph होते हैं इन्हें abstract photography कहते हैं और abstract photography बेसिकली यह एक abstract painting का अलग रूप है जैसे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं तो जो photography उसमें आप अपने creativity देखा सकते हैं लेकिन इसकी definition क्या है तो इसकी definition अगर आप Wikipedia में जाके देखे तो वहाँ पर लिखाए there has been no commonly used definition of the term abstract photography तो Wikipedia में भी कह गया है कि abstract photography का कोई एक perfect definition नहीं है तो इसके लिए हम अपने अपने हिसाब से भी बता सकते हैं लेकिन यहीं Wikipedia में एक और बात लिखी गई है कि abstract photography sometimes called non objective experimental and conceptual photography तो यहाँ पर Wikipedia जी का भी कहना है कि यह एक non objective होता है और non objective के साथ experimental और conceptual रहता है जिसमें आप अपने experiments को देखकर अपना कोई भी photograph बना सकते हैं आप अपना experiment करिए concept बनाई है लोगों के सामने प्रस्तूत करिए तो कुछ Wikipedia में इस तरह का मतलब होता है लेकिन इसके बारे मेरे के opinion है मेरे opinion यह है कि एक perceptional photography होती है जहाँ पर आप कुछ ऐसे photograph क्लिक करते हैं या फिर कोई ऐसा concept लाते हैं जहाँ पर हर इनसान उस photograph को देखने के बाद अपना अपना perception जो point आता है क्या आप इसे phone के camera से क्लिक कर सकते हैं तो मेरा मानना है बिल्कुल हाँ किसी भी phone से भी आप क्लिक कर सकते हैं जैसे कि यह MI 11 light है तो इस phone से भी आप क्लिक कर सकते हैं आपके पास 15,000 का एक सस्ता वाला phone है उसे भी क्लिक कर सकते हैं या फिर आप flagship वाले phone से भी क्लिक कर सकते हैं और वहीं अगर आपको जानना है कि आप कैसे क्लिक कर सकते हैं तो इसको मैं बता नहीं सकता कि आप कैसे क्लिक कर सकते हैं लेकिन हा टिप जरूर दे हुए कोई भी ऐसी वीर्ड चीज करिए जिस पे आप अलग-अलग आइडियास को यूज कर सके ऐसे फोटोग्राफ को आप क्लिक करिए तो मेरे यहाँ पे कुछ मैंने क्लिक के हुए हैं तो मैं आपको स्क्रीन पे देखा दे रहा हूं आप इनकी मदद से भी किले फोटोग्राफ क क्लिक कर सकते हैं बाकी अगर आप ऐसे फोटोग्राफ क्लिक कर रहें तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करें अलग टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कॉमेंट में बता सकते हैं कॉमेंट में आप अपने वीचारों को प्रकट कर सकते हैं मेरे इस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को